हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना मैथ का सेक्शन आगे करने जा रहे हैं दोस्त। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आयु। <clears throat> आयु पढ़ेंगे दोस्त, Ages. ये जो टॉपिक है ना दोस्त, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमारा क्लास टेन में तो भरा पड़ा क्वेश्चन है। आपका इक्वेशंस में आप देखेंगे टू वेरिएबल्स में तो आपको क्वेश्चन मिलेगा, class IX में मिलेगा सेम क्वेश्चंस, क्लास एट में मिलेगा, क्लास सेवन में मिलेगा, आपको क्लास सिक्स में मिलेगा। हर क्लास में ये क्वेश्चन है। और यहाँ तक कि कॉम्पिटिटिव लेवल में तो ज़बरदस्त क्वेश्चन मिलता है आपको दोस्त, आयु से रिलेटेड। मतलब इसमें क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछता है कि जैसे दो लोग हैं, तीन लोग हैं, उनकी आयु क्या है, उनकी आयु का औसत इतना है, उनका अनुपात इतना है, रेशियोज में दिया रहता है और बोला जाता है किसी एक का एज बताइए। या फिर ऐसा क्वेश्चन होता है कि दो साल पहले उनका एज ये था, दो साल बाद उनका एज ये होगा, तो वर्तमान में उसकी आयु क्या है, कुछ इस तरह क्वेश्चन होगा। तो इसमें अलग अलग तरह का क्वेश्चन होता है दोस्त। इसमें टू वेरिएबल्स का भी क्वेश्चन आएगा, इसमें वन वेरिएबल से भी बन सकता है, अनुपात वाला भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आपका कॉम्पिटिटिव लेवल में क्वेश्चन होगा, आपका क्लास टेन में होगा, नाइन में होगा, एट में होगा, सेवन में होगा, हर क्लास में क्वेश्चन होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, उसको बनाने का तरीका सीखेंगे दोस्त, ठीक है। कैसे बनाते हैं क्वेश्चन, अब बहुत आराम तरीके से। इसमें हम कोई ट्रिक आपको नहीं सिखाने जा रहे हैं, हम आपको एक सही मेथड सिखाएंगे। आप अगर इस मेथड को थोड़ा दो चार दस बीस बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपका कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा दोस्त। ट्रिक कोई खास होता नहीं है, आपको समझना है कैलकुलेशन कितना फास्ट आप कर सकते हैं। अगर कैलकुलेशन आपका फास्ट है तो सवाल आपका ऑन एन एवरेज बाकी लोगों से पहले बन जाएगा। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, कैलकुलेशन फास्ट नहीं है, तो समय लगता है, ठीक है। जैसे हम कुछ सवाल आपको बनाते हैं, आपको देखिएगा कितना बढ़िया तरीके से सवाल बनेगा। क्वेश्चन एज यूजुअल आपको पता है स्क्रीन पे आ जाएगा, हम आपको क्वेश्चन बताते हैं। जैसे क्वेश्चन है, तीन लड़कियां हैं, ठीक है, तीनों का अनुपात three is to five is to seven का रेशियो में है, ठीक है, three is to five is to seven, तीन लड़कियां हैं, क्या है, तीन लड़की है दोस्त, ठीक है, और तीनों का आयु का जो अनुपात है क्या है, three is to five is to seven के रेशियो में है। क्या है, तीनों का जो अनुपात है three is to five is to seven के रेशियो में है। और इनका एवरेज एज क्या दिया हुआ है, औसत आयु, औसत आयु यानी कि एवरेज एज दिया हुआ है दोस्त, कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है ट्वेंटी ईयर्स। क्लियर है? तो बोलता है, अब कुछ भी आपसे पूछ सकता है, छोटी लड़की की आयु बताइए, बड़ी लड़की की आयु बताइए, बीच वाली लड़की की आयु बताइए, आपसे किसी भी तरह का सवाल पूछा जा सकता है। आप क्या करेंगे यहां पर, तो सोचेंगे अरे यार ये तो औसत दिया हुआ है, तीन लड़की का रेशियो दिया हुआ है, तो छोटी लड़की का एज कैसे निकालें। बहुत साधारण सा काम है। देखिए अब औसत आयु दिया हुआ है तो इसका तीनों का टोटल आयु कितना होगा, औसत मतलब क्या होता है? अभी औसत जब चैप्टर पढ़ेंगे तो हम लोग और फंडा क्लियर हो जाएगा दोस्त, पहले समझ लीजिए यहाँ पर। औसत का मतलब क्या हो गया? 20 गुना तीन, टोटल आयु कितना हो गया? इसका टोटल एज कितना हो जाएगा भैया? 20 गुना तीन, यही ना होगा 60 इयर्स। यानी तीनों लड़कियों का जो एज होगा कितना हो जाएगा? 60 साल। तीनों लड़कियों का उम्र का टोटल कितना हो जाएगा, सम कितना हो जाएगा? 20 गुना तीन बराबर 60 साल। देखिए एवरेज दिया हुआ ना, तो एवरेज तीन लड़कियां हैं, एवरेज एज कैसे निकलता है? यहां आप देखिए एवरेज कैसे निकलता है। एवरेज किसी भी चीज का क्या निकलते हैं? Total sum, total sum upon number of, क्या बोलते हैं, नंबर ऑफ जो भी आपका इवेंट हो, संख्या हो, ऑब्जेक्ट हो, नंबर हो, कुछ भी हो सकता है। नंबर ऑफ कुछ भी आप डाल दीजिए, ऑब्जेक्ट डाल दीजिए, नंबर्स डाल दीजिए, कुछ भी आप इसमें लिख सकते हैं, जितना संख्या में होगा वो। तो यहाँ पर टोटल सम कितना है हमको निकालना है, टोटल सम निकालना है। एवरेज कितना दिया हुआ है यहाँ पर देखिए, एवरेज 20 दिया हुआ है, टोटल हमको सम निकालना है। और लड़कियों की संख्या कितनी है? 3 है, तो टोटल सम कितना हो गया? 20 गुना तीन बराबर साठ। निकल गया दोस्त, ये ना हम किए थे ट्वेंटी इंटू थ्री, क्लियर है? चलिए ठीक है, टोटल एज मेरा निकल गया 60 साल, ठीक है। अब मान लेते हैं यहां पर let the ratio be x, मान लेते हैं कि अनुपात एक्स है, ठीक है। हम आपको समझाने की कोशिश करें ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, बट इतना हम लोग मुजबानी बहुत सारा काम कर लेते हैं दोस्त, बिना लिखे भी इतना सारा काम कर सकते हैं हम लोग, बट हम आपको समझा दे रहे हैं ताकि आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो मुजबानी आप काम कर सकेंगे। Let the ratio be x, क्या लिखते हैं? Let the ratio be x. मान लेते हैं कि अनुपात जो है एक्स है, तो कितना हो जाएगा? तीनों लड़कियों का एज थ्री एक्स, एक का हो जाएगा फाइव एक्स, दूसरे का हो जाएगा सेवन एक्स, तीसरे का हो जाएगा। अब तीनों का सम कितना मेरा आया हुआ है? सिक्सटी, तो कितना कर देंगे? Three x plus five x plus seven x equal to sixty. अब इसको सॉल्व कर दीजिए, एक्स का वैल्यू आ जाएगा, तो सात तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह एक्स इक्वल टू सिक्सटी, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया दोस्त? सिक्सटी अपॉन पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, यानी कि चार आ गया, यानी एक्स का वैल्यू चार आ गया। क्वेश्चन में आपसे क्या बोले, कुछ भी पूछ सकता है। सबसे छोटी लड़की का एज, मान लो छोटी लड़की कितनी है, थ्री एक्स है। छोटी लड़की अगर पूछा, छोटी लड़की पूछा तो क्या कर देंगे, थ्री एक्स यानी कि three into four equal to twelve. अगर बड़ी लड़की पूछता तो क्या करते, बड़ी लड़की पूछता, लकड़ी लिख रहे हैं देखिए सर, लड़की, बराबर कितना है? सेवन एक्स, यानी कि सात गुना चार बराबर अट्ठाईस। ऐसे करके आप सबका निकाल सकते हैं। मंझली लड़की का निकाल देंगे पाँच गुना चार, बीस। क्लियर है? तो आप देखेंगे आपका आंसर ऑप्शन में होगा। ठीक है दोस्त, अगला सवाल देखते हैं। आपको क्या बताएं, जो भी सवाल हम आपको बताएंगे दोस्त किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है, चाहे वो सीजीएल में होगा, चाहे सीपीओ में होगा, चाहे रेलवे में होगा, चाहे एलडीसी में होगा, कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन आया हुआ है दोस्त। इसलिए ध्यान से देखेंगे, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ जाएगा, ढंग से समझने की कोशिश करें। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए दोस्त। क्लियर है? कॉन्सेप्ट देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ढंग से पहले खुद बनाने का ट्राई कीजिएगा, उसके बाद यहां देख लीजिएगा। क्लियर है? चलिए अब इसको हम इरेज करें। सेकंड क्वेश्चन क्या बोलता है, दो लड़का है, ठीक है, दोनों का एज कितना है, फाइव इज टू सिक्स है। कितना है? फाइव इज टू सिक्स। दो लड़का है, मान लेते हैं दो लड़का क्या है, ए बी होगा ना, ए बी मान लेते हैं, ए एंड बी। दोनों का एज का रेशियो कितना दिया हुआ है, फाइव इज टू सिक्स। क्लियर है? अब बोलता है दो साल बाद, दो साल बाद, आफ्टर टू इयर्स। क्लियर है? आफ्टर टू इयर्स, ये क्या है, उसका वर्तमान एज का अनुपात है। ये क्या है, वर्तमान एज का अनुपात। अब बोलता है दो साल बाद उसका जो एज का जो रेशियो हो जाएगा आफ्टर टू इयर्स कितना है, दो साल बाद इसका एज का रेशियो कितना हो जाएगा भैया, तो सेवन इज टू एट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? दो साल बाद इसका एज कितना हो गया, सेवन इज टू एट। क्लियर है? तो अब सवाल यह पूछता है कि बारह साल बाद इनके एज का रेशियो क्या होगा। फिर से बोलते हैं सवाल, ध्यान से सुनिएगा, स्क्रीन पे तो दिखेगा फिर भी सवाल समझने की कोशिश कीजिए। दो लड़का है ए और बी, दोनों का जो अभी उम्र का जो अनुपात है वो फाइव इज टू सिक्स के रेशियो में। क्लियर है? दो साल बाद, आज है फाइव इज टू सिक्स और दो साल बाद कितना हो जाएगा भैया, तो सेवन इज टू एट के रेशियो में हो जाएगा। क्लियर है? अब पूछता सवाल यह है कि बारह साल बाद इनके उम्र का अनुपात क्या होगा, आयु का अनुपात क्या होगा, तो आप बताइए। तो करना क्या है, सबसे पहले सिंपल फंडा है क्या दोस्त, पहले एज का रेशियो मान लेते हैं, let the ratio be x, ठीक है, let the ratio be x. पहले तो रेशियो मान लेते हैं, मान लिया क्या अनुपात एक्स है, तो ए का एज कितना हो जाएगा भैया, एज एज कितना हो जाएगा फाइव एक्स, अब बी एज कितना हो जाएगा सिक्स एक्स, यही है ना, क्लियर है। अब बोलता है दो साल बाद, यानी आज जो मेरा उम्र मान लेते हैं कि दस है, तो दो साल के बाद मेरा उम्र कितना हो जाएगा बारह, हम उसमें दो जोड़ रहे हैं। आज मेरा उम्र अगर सौ साल है तो दो साल के बाद कितना हो जाएगा एक सौ दो साल, यानी हम दो साल उसमें ऐड कर रहे हैं। तो इसमें भी आफ्टर टू इयर्स माने दो साल बाद इनका ए का एज क्या हो जाएगा, जैसे मान लेते हैं आफ्टर टू इयर्स ए का एज कितना हो जाएगा भैया, ए का एज कितना हो जाएगा फाइव एक्स प्लस टू, और बी का एज कितना हो जाएगा six x plus two, बस। अब बोलता है दो साल बाद उनके उम्र का अनुपात सात इस टू आठ हो जाता है। तो अब क्वेश्चन के क्या हो जाता है, प्रश्न से क्या बोलेंगे आप इसको, प्रश्न से क्या है, five x plus two upon six x plus two is equal to seven is to eight. अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, वर्तमान उम्र का आयु निकल जाएगा। ठीक है, फटाफट सॉल्व करते हैं इसको, चलिए कर देते हैं इसको। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तिरछा गुना करिए, तिरछा गुना कीजिए, आठ पंचे चालीस, आठ दूनी सोलह, सात छक बयालीस, सात दूनी चौदह। ठीक है, इसको उधर कर दीजिए, इसको उधर कर दीजिए, कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा तो बयालीस एक्स माइनस चालीस एक्स बराबर सोलह माइनस चौदह, कितना हो गया भैया, टू एक्स बराबर two x equal to one. ऐसा ही कुछ है ना, चालीस बयालीस में से चालीस गया दो, सोलह में से चौदह गया, आठ दूनी सोलह, सात दूनी चौदह, ठीक है, दो आ गया। तो एक्स बराबर कितना हो गया भैया, दो अपॉन दो, हम यहाँ एक लिख दिए, चलिए इसको ऐसे लिख देते हैं, दो अपॉन दो बराबर एक। तो वर्तमान एज कितना हो गया, कितना हो गया भैया, वर्तमान एज कितना हो गया इसका, वर्तमान उम्र किसका, ए का कितना है फाइव एक्स यानी पाँच गुना एक बराबर पाँच, और बी का कितना हो गया छः एक्स मतलब छः गुना एक बराबर छः। अब बोलता है बारह साल बाद क्या होगा ये लोग का उम्र का अनुपात, तो बारह साल बाद अभी कितना हो गया, पाँच है छः है, तो बारह साल में कितना हो गया, बारह साल जोड़ दीजिए, इसमें जोड़िएगा ना, तो आफ्टर ट्वेल्व ईयर्स कितना हो जाएगा, ए का एज कितना हो जाएगा, ए एज बराबर कितना हो जाएगा, ए सॉरी पाँच प्लस बारह, बारह पाँच सत्रह। बी का एज कितना हो जाएगा भैया, छः है ना, छः प्लस बारह बराबर अट्ठारह, तो रेशियो कितना हो जाएगा, ratio is equal to A upon B, A कितना है सत्रह बटा अठारह। आंसर क्या किए हम, ध्यान से सुनिएगा, क्या किए, क्वेश्चन में बोलता है कि ए बी का अनुपात फाइव इज टू सिक्स है, पहला चीज क्लियर है। दो साल के बाद कितना हो जाएगा, दो साल के बाद सात इज टू आठ हो जाएगा। अभी वर्तमान में पांच छह है, दो साल बाद सात इज टू आठ हो जाएगा। मान लेते हैं रेशियो एक्स हमेशा मानते हैं ताकि हम लोगों को कैलकुलेशन फास्ट हो जाए। रेशियो क्या होगा, सिक्स, यहां पर एक्स हो गया तो ए का एज कितना हो गया पांच गुना एक्स, बी का कितना हो गया छह गुना एक्स। ठीक है, अब बोलता है कि दो साल के बाद, तो दो साल में क्या होगा, दो साल हम लोग जोड़ देते हैं, तो वर्तमान में पांच एक्स है उसमें दो जोड़ दिए तो क्या हो गया पांच एक्स प्लस दो, बी का एज छह एक्स प्लस दो। अब सवाल क्या बोलता है, सवाल बोलता है कि दो साल बाद जो उनकी उम्र का अनुपात है सेवन इज टू एट हो गया, तो अभी कितना एज है दो साल के बाद में five x plus two, six x plus two, दोनों का रेशियो निकाल देंगे तो सेवन इज टू एट आ गया। अब इसको सॉल्व कर दिए, फट से एक्स बराबर एक आ गया। ठीक है, तो वर्तमान उम्र कितना हो गया भैया? फाइव एक्स मतलब पांच गुना एक पांच, छह गुना एक छह। अब बोलता है बारह साल बाद उसका उम्र का अनुपात क्या होगा, तो बारह साल में जोड़ देते हैं, ए में बारह जोड़ दिए तो पांच प्लस बारह, बारह पांच सत्रह, अब बी में कितना हो गया बारह छः अट्ठारह, तो सत्रह बटा अट्ठारह इसका आंसर आ गया। क्लियर है? चलिए ध्यान से बनाइएगा, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे होगा, देखिए अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं, ठीक है। कि दो बच्चा है, एक हर्ष है एक रिया है। हर्ष की आयु कितना है? चालीस साल। हर्ष की आयु कितना है? चालीस, चालीस। और रिया की आयु कितनी है? साठ, ठीक है, ईयर्स ईयर्स। अब बोलता है कि हर्ष की जो आयु है चालीस साल और रिया की आयु है साठ साल, तो कितने साल पहले, देखिए क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, कितने साल पहले इनकी आयु का अनुपात थ्री इज टू फाइव होगा? कितने साल पहले, कितने साल पहले इनके आयु का अनुपात कितना हो जाएगा? मान लेते हैं हर्ष आर है, रिया थ्री इज टू फाइव होगा। बताइए, ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है दोस्त। हम आपको क्या बोले हैं, हम जो भी आपको सवाल बताते हैं सब किसी न किसी कॉम्पिटिटिव लेवल में आया हुआ क्वेश्चन है दोस्त। और सब अधिकांश सीजीएल, सीपीओ, एलडीसी इस तरह क्वेश्चन सब आया हुआ, स्टेनो इस तरह क्वेश्चन है दोस्त। क्या करेंगे इसके साथ बताइए, क्या करें? कुछ दिमाग में आ रहा है काम, कैसे करेंगे इसको? ध्यान से देखिएगा, बहुत मजा आएगा दोस्त। कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा सवाल दनादन बनता है। अब यहां पर क्या है, हर्ष है चालीस, रिया है साठ। कितने साल पहले? मान लेते हैं एक साल पहले, एक साल पहले, अरे दो साल पहले होगा, चार साल पहले होगा, दस साल पहले होगा, पंद्रह साल पहले होगा, बीस साल पहले होगा, कुछ तो होगा, हमको तो पता नहीं है कितना साल पहले, तो हम साल को एक्स मान लेते हैं, ठीक है। कितना साल पहले? तो एक साल पहले, एक साल पहले माना, एक साल पहले इन दोनों का उम्र का अनुपात थ्री इज टू फाइव होगा। एक साल पहले हर्ष का एज क्या हो जाएगा, हर्ष का एज तो चालीस माइनस एक्स, एक साल पहले इतना ईयर्स, और रिया का एज क्या हो जाएगा, साठ माइनस एक्स। अब प्रश्न क्या बोलता है, प्रश्न से अब दोनों का उम्र का अनुपात कितना दिया हुआ भैया, थ्री इज टू फाइव, बस सॉल्व कर देना फटाफट। चालीस माइनस एक्स बटा साठ माइनस एक्स बराबर तीन बटा पांच। अब सॉल्व कीजिए भैया, फटाफट कर दें। चार पंचे बीस, दो सौ माइनस पाँच एक्स बराबर छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी माइनस तीन एक्स। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए, तिरछा गुना कर दिए। अब कर दीजिए फटाफट, अब इसको उधर कर दीजिए, इसको उधर कर दीजिए। Five x minus three x बराबर दो सौ माइनस एक सौ अस्सी, कितना हो गया भैया, पाँच में से तीन गया दो एक्स बराबर दो सौ में से क्या गया बीस, तो एक्स बराबर क्या होगा बीस बटा दो यानी कि दस, यानी कि दस साल, यानी कि दस साल पहले हर्ष और रिया का जो उम्र का अनुपात था थ्री टू फाइव। अब आपसे एक सवाल बताते हैं, एक चीज बताते हैं, आपका जो आंसर आएगा कैसे चेक कीजिएगा, आपको पता है क्या करना है। एग्जाम में कभी भी टिक मारने के पहले, ओवल सीट जो आपका ओएमआर सीट आता है उसको भरने के पहले एक छोटा सा काम जरूर कर लीजिएगा, आंसर को चेक भी कर लीजिएगा। चेक करने से क्या होगा ना, आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। अब चेक कैसे करेंगे, सिंपल आप समझिए, चेक करने भी सीख लेना है दोस्त, कैसे चेक करते हैं। अब मान लेते हैं 10 साल पहले हम बोले थे ना, अब पट से इसमें से 10 साल घटा लीजिए। अब देखिएगा तीन इस टू पांच नहीं, 10 साल पहले 40 में से 10 गया कितना हो गया 30, 60 में से 10 गया कितना हो गया 50, शून्य शून्य कट गया, थ्री इस टू फाइव आ गया ना, चेक हो गया, यानी आंसर परफेक्ट है। हमेशा जब भी सवाल बनाइएगा ना तो साथ में रीचेक जरूर कर लीजिएगा अपने से, क्योंकि ओएमआर सीट अगर मान ले गलती से हड़बड़ में कभी-कभी क्या होता है ना कि आप क्वेश्चन मान, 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 मान बना रहे हैं 7, यहाँ 3 की जगह 7 लिखा जाएगा आपसे, ठीक है, तो वहां गलती हो जाती है। आप रीचेक कर लेंगे, गलती होने का चांसेस एकदम जीरो कर दीजिए उसको, ठीक है। इसको देख लिए, इरेज कर दिया, ठीक है दोस्त। अब अगला सवाल हम लोग बनाते हैं। सवाल ये बोलता है, एक पिता है और उसका एक बच्चा है, क्लियर है, बाप बेटा है। बोलता है क्वेश्चन कि बाप और बेटा का जो उम्र का अनुपात है ना वो फोर इज टू वन है, ठीक है। पिता और बटा पुत्र दोनों का उम्र का अनुपात कितना दिया हुआ है दोस्त, फोर इज टू वन दिया हुआ है। अब बोलता है कि दोनों के उम्र का गुणनफल यानी कि product of the ages of father and son is what, यानी कि पिता गुना पुत्र। अरे भैया गुना नहीं होता बाप बेटा में, बस सवाल है बता दे रहे हैं। कितना दिया हुआ है 196। तो बोलता है सवाल आपसे कि भैया आप हमको यह बताइए कि 5 साल बाद बाप बेटे का उम्र का रेशियो क्या होगा, 5 साल बाद, क्लियर है। तो आपको करना है क्या, क्या करेंगे, चलिए फटाफट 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 दिमाग दौड़ाइए भैया, परीक्षा में दिमाग बड़ी तेज दौड़ना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, टनाटन होना चाहिए, नहीं तो सवाल नहीं बनेगा, सवाल में लेट हो जाएगा। एग्जाम में सिर्फ समय का खेला होता है, नहीं तो बैठा दिया जाए तो हर बच्चा सब सवाल बना देगा। जितने बच्चे लोग ये देख रहे हैं आप हर सवाल बना दीजिएगा, लेकिन आपको करना क्या है, उस समय के अंदर में बनाना है सवाल। मेन प्रॉब्लम यहां पर है, कैसे बनेंगे फटाफट करिए। तो मान लेते हैं, अरे हमेशा तो हम लोग वही काम करते हैं, let the ratio be x, शुरुआत ही वहीं से करना है, क्लियर है। हम चूंकि प्रोसेस से आपको सिखा रहे हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो ऐसा फटाफट तो सीधे कर देते हैं, चार गुना एक चार, काटते इसको चार चौके सोलह छत्तीस, छः, छः चौके चौबीस, छः ना छः पाँच ग्यारह, छः, आ गया आंसर। ऐसे आ जाएगा दोस्त, लेकिन उतना नहीं करना है, आप लोगों को पहले समझना है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो क्या होगा, let the ratio be x, ratio कितना हो गया भैया एक्स, तो पिता का एज कितना हो गया चार एक्स और बेटा का उम्र क्या होगा एक्स। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न से क्या बोलता है, दोनों का गुना कर दीजिए, यानी फोर एक्स गुना एक्स बराबर कितना दिया हुआ वन नाइन्टी सिक्स। अब सॉल्व कीजिए, फोर एक्स स्क्वायर बराबर वन नाइन्टी सिक्स, देखिए मैं वही कर रहे थे ना मुझे नहीं, तो कितना हो गया एक्स स्क्वायर बराबर वन नाइन्टी सिक्स अपॉन फोर, चार चौके सोलह, चार नवा छत्तीस, यानी कि फोर्टी नाइन। तो एक्स बराबर क्या हो गया रूट अंडर फोर्टी नाइन मतलब सात। क्लियर हो गया। तब पांच साल के बाद, पांच साल का मतलब पिता का उम्र कितना होगा, पांच, पांच साल बाद पिता की आयु। देखिए दोस्तों हम बहुत जगह इंग्लिश लिख देते हैं, बहुत जगह हिंदी लिख देते हैं, बस आप लोग बर्दाश्त कीजिएगा हमको, बस क्या ना कि पढ़ाते हैं ना दोनों तरह के बच्चों को, तो आदत हो गया दोनों लिखने का, ठीक है। हिंदी मीडियम में पढ़ाते हैं, इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं दोस्तों, उसमें लिखने का आदत हो गया, दोनों लिख देते हैं ताकि दोनों बच्चा मेरा समझ पाए, ठीक है। पाँच साल के बाद पिता की आयु कितनी हो गई भैया, तो कितना आया एक्स बराबर कितना आया सात आया ना, तो वर्तमान एज कितना हो गया चार गुने सात, ठीक है, चार गुने सात प्लस पाँच कितना हो गया, सात चौक अट्ठाईस, आठ पाँच तेरह, तैंतीस। और पुत्र की आयु कितना हो गया भैया एक्स है ना, एक्स तो सात रह जाएगा, सात जोड़ पाँच बराबर बारह। तो दोनों का अनुपात निकाल लीजिए, पिता बटा पुत्र कितना हो जाएगा भैया तैंतीस बटा बारह, यानी कि ग्यारह तिहाई तैंतीस, चार तिहाई बारह, ग्यारह बटा चार, यानी कि ग्यारह, ग्यारह इज टू फोर। देखिए आंसर में होगा। क्लियर है, पूरा फंडा क्लियर हो रहा है दोस्त, कहीं पर भी दिक्कत नहीं है। सवाल को समझिएगा, फटाफट कैलकुलेशन हो जाएगा, ये सब कैलकुलेशन सब मुंह में ही हो जाएगा दोस्त, मुजबानी हो जाएगा सारा कैलकुलेशन। आप केवल थोड़ा ध्यान दीजिएगा, कैलकुलेशन जरा मुजबानी होगा, बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी इसको। क्लियर है, चलो इरेज कर दें। ठीक है दोस्त, आपको क्या करना है, आपके पास जो भी बुक हो इसको बनाइएगा, ठीक है। अब आप बनाएंगे, जो भी प्रॉब्लम होगा कमेंट बॉक्स में डालेंगे दोस्त, जो भी प्रॉब्लम होगा कमेंट बॉक्स में डालिए, उसको हम हैंडल करते हैं। कुछ प्रॉब्लम्स ये तो हम आपको एक कॉम्पिटिटिव लेवल का बता रहे थे, कुछ आपको हम बुक्स का भी क्वेश्चंस को सॉल्व करके बताएंगे कैसे बनाते हैं इसको। अगर दो वेरिएबल में क्वेश्चन आ जाए तो कैसे बनाएंगे इसको, ठीक है। कुछ टू वेरिएबल्स वाला भी क्वेश्चन आपको हम सिखा देंगे तो आपको बनाने में आपको मजा आएगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग टू वेरिएबल का आयु वाला प्रॉब्लम देखेंगे दोस्त, कैसे बनाते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आप प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।